दोस्तों, एक समय था जब भारत सबसे बड़े मात्रा में हथियारों को रशिया से परचेस करता था और समय बीतने के साथ साथ भारत के द्वारा रशिया से हथियारों के परचेस को कम तो किया गया है, लेकिन अभी भी अगर देखा जाए तो सबसे अधिक मात्रा में अगर कोई विदेशी हथियारों को परचेस किया जा रहा है तो वो है रशियन हथियार। हालाँकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो बीते कुछ सालों में भारत की तरफ़ से वेस्टर्न देशों से भी बड़े मात्रा में हथियारों को परचेस करना शुरू किया गया है और अमेरिका भी लगातार इस प्रयास में है कि किस तरीके से भारत को रशिया से दूर किया जा सके और रशियन हथियारों की जगह में भारत को अमेरिकन हथियारों के ऊपर डिपेंडेंट किया जा सके। पर दोस्तों, अमेरिका और रशिया के इस लड़ाई में बाजी कोई और ले गया। मतलब दोनों देश भारत को लेकर लड़ तो रहा है, लेकिन सफलता किसी तीसरे देश को मिला है और दोस्तों, ये तीसरा देश है France. आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूँ कि बीते कुछ सालों के अंदर भारत के द्वारा बड़े मात्रा में फ्रेंच ओरिजिन हथियारों को परचेस किया गया और जिस तरीके से भारत और France के बीच के जो स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है, ये लगातार मज़बूत हो रहा है और जिस तरीके से France के द्वारा एक के बाद एक नए हथियारों का ऑफ़र भारत के सामने रखा जा रहा है, इसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि आने वाले समय में रशिया को France ही रिप्लेस करेगा। और दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि भारत और France के बीच में कई सारे डिफेंस डील नहीं हुआ है, बल्कि आने वाले समय में भी कई सारे और डिफेंस डील होने जा रहा है। आप लोगों को पता ही होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस महीने के तेरह और चौदह तारीख के दिन France में रहेंगे और उन्हें असल में France के जो नेशनल डे है उसके लिए निमंत्रण दिया गया है। और बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस दौरे के दरमियान France और भारत के बीच में और एक महत्वपूर्ण गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के ऊपर हस्ताक्षर हो सकता है, जो कि 26 राफेल एम मतलब carrier based multi role fighter aircraft को लेके है। अब दोस्तों, ये डील अगर होता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इस डील से रशिया और अमेरिका दोनों देशों को ही बड़ा झटका मिलेगा, क्योंकि एक तरफ़ जहाँ पे राफेल एम का जीतने का मतलब है कि F eighteen super hornet aircraft मतलब अमेरिकी एयरक्राफ्ट का हारना, तो वहीं पे राफेल एम खरीदने का दूसरा मतलब यह है कि भारत अब रशियन एयरक्राफ्टों की जगह में फ्रेंच एयरक्राफ्टों को अपने एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर इस्तेमाल करेगा। हालाँकि दोस्तों, अगर France का करीब भारत जा रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि भारत रशिया से दूर हो रहा है या फिर अमेरिका से हथियारों को नहीं खरीद रहा है। आप लोगों को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे पे गए थे, तब कई सारे महत्वपूर्ण डील के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है, जिनमें ए फोर वन फोर इंजनों के डील से शुरू करके M Q nine B Guardian ड्रोनों के डील भी शामिल है। और रशिया से खरीदे गए हथियारों का लिस्ट तो काफ़ी लंबा है, जिनमें S four hundred, Sukhoi thirty M K I जैसे एयरक्राफ्ट तो है ही, साथ में हाल ही में रशिया से भारत के द्वारा जेट इंजनों को भी खरीदने को लेकर बातचीत चल रहा है। पर दोस्तों, इन सभी जो डील है इसमें सबसे प्रमुख बिंदु है मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत। आप लोगों को पता होगा कि ये जो डीलों के ऊपर हस्ताक्षर हो रहा है, इनमें ज़्यादातर डील ऐसा है जो भारत में मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को और आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को मतलब स्वदेशी तरीके से हथियारों को बनाने का संकल्प को मज़बूत कर रहा है। हालाँकि दोस्तों, इसके अलावा मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि France के गवर्नमेंट मतलब इमैनुअल मैक्रोन के गवर्नमेंट के द्वारा France के कंपनी सैफरन को ऑलरेडी भारत के एएमसीए मतलब फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों के इंजनों के डेवलपमेंट के प्रोग्राम को लेके अनुमति दे दिया गया है। और दोस्तों, खाली डेवलपमेंट नहीं बल्कि रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि सैफरन कंपनी के द्वारा भारत के सामने जेट इंजनों के joint design, development, test, manufacturing, इवन फाइनल सर्टिफिकेशन को लेकर भी ऑफ़र रखा गया है। और दोस्तों, सैफरन कंपनी को ये अनुमति तब मिला जब भारत और अमेरिका के बीच में जेट इंजनों को लेकर ऐतिहासिक डील के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है। बेसिकली France को ये लगने लगा है कि ए फोर वन फोर डील के बाद शायद एएमसीए इंजनों के डेवलपमेंट के डील France के हाथ से निकल जाए। हालाँकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो एक समय तक केवल मात्र इन इंजनों के डेवलपमेंट के लिए भारत के सामने France ही ऑप्शन था और इस कारण France की तरफ़ से कई तरीके के शर्तों को मानने से हिचकिचाया जा रहा था। पर अब जब से भारत के सामने अलग अलग देश के रूप में अलग अलग ऑप्शन आया है, जिनमें कि अमेरिका और ब्रिटेन भी शामिल है तो France भी इस बात को लेकर चिंतित है कि शायद भारत के बातों को अगर नहीं माना जाता है तो शायद France के संभावनाएँ भी इस डील से निकल जाएगा। अब दोस्तों, भारत और France के बीच में रिश्ता खाली ये जेट इंजन और राफेल जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर नहीं है, बल्कि हाल ही में भारत के दो बहुत बड़े एयरलाइन कंपनी जैसे कि एयर इंडिया और इंडिगो जैसे कंपनी के द्वारा बड़े मात्रा में France से एयरबस के एयरक्राफ्टों को भी परचेस किया गया है। और दोस्तों, France इन एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरऑल मतलब एमआरओ फैसिलिटीज़ के साथ साथ राफेल एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले एम एटी इंजनों के भी एमआरओ फैसिलिटीज़ भारत में बनाने को लेकर तैयार हो चुका है। दोस्तों, ये जो जेट इंजन का डील है, ये France के लिए फ़िलहाल अति महत्वपूर्ण इसलिए बना हुआ है क्योंकि ये जो इंजन का डील है, इससे खाली कई बिलियन डॉलर के डिफेंस डीलों को ही France सिक्योर नहीं करेगा, बल्कि एक तरीके से अगर ये इंजन का डील France के द्वारा सिक्योर करना संभव हो पाता है तो इससे France भारत के साथ दशकों तक सप्लाई चेन के रूप में जुड़ा रहेगा। फ़िलहाल दोस्तों, बताया ये भी जा रहा है कि 110 से 120 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले जिन इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर France की तरफ़ से लगातार प्रयास किया जा रहा है, उसमें रोल्स रॉयस के तरफ़ से भी एक नए इंजन डेवलप करने को लेकर ऑफ़र रखा गया है और रिपोर्ट के मुताबिक रोल्स रॉयस भारत को technology transfer, intellectual property right और एक्सपोर्ट परमिशन देने के लिए भी तैयार है। मतलब France को अभी से कमर कसना पड़ेगा और ऑफ़र के साथ साथ अपने प्रस्तावों को भी भारत के लिए आसान रखना पड़ेगा। और दोस्तों, खाली ये जो डील है, यही France को भारत के लिए सबसे बड़े पार्टनर के रूप में नहीं बना रहा है, बल्कि इसके साथ साथ हाल ही में France के द्वारा भारत के साथ जो अन्य प्रोजेक्टों में कोलैबोरेशन करने का बात कहा गया है, वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि इंडियन नेवी के जो सबसे ताकतवर तरीन डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है, वो असल में फ्रेंच ओरिजिन सबमरीन है। मैं यहाँ पे कलवेरी क्लास के सबमरीनों का बात कर रहा हूँ, जो कि स्कॉर्पियन सबमरीन के नाम से France में जाना जाता है। और रिपोर्ट के मुताबिक France के द्वारा खाली इन सबमरीनों को ही भारत को नहीं दिया गया है, बल्कि अब इन सबमरीनों को और ताकतवर बनाने को लेकर भी भारत के साथ काम करने का बात रखा गया है। मतलब इन सबमरीनों में अब France की मदद से नए लिथियम आयन बैटरीज के साथ साथ एक नया एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को लगाया जाएगा, जिससे कि ये सबमरीन पानी के नीचे और लंबे समय तक रह सकेगा। और दोस्तों, अब तक भारत के सामने इस तरीके के बेहतरीन ऑफ़र केवल मात्र रशिया जैसे देशों के द्वारा ही रखा जाता था और रशिया के बाद पहली बार ऐसा कोई देश भारत के लिए उभर के आगे आया है जो इस तरीके के टेक्नोलॉजी देने के लिए तैयार है।
ऊपर से दोस्तों एडिशनल स्कॉर्पियन सबमरीनों को लेकर भी France की तरफ से भारत के साथ बातचीत किया जा रहा है ताकि इंडियन नेवी के जो अंडर वाटर कैपेबिलिटी है उसे मजबूत किया जा सके। और सबमरीनों के मामले में France यही तक ही काम नहीं कर रहा है, बल्कि France भारत के सामने न्यूक्लियर पावर सबमरीनों को भी डेवलप करने को लेकर प्रस्ताव रखा है, जिनमें बताया जा रहा है कि भारत जो न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को निर्माण करना चाहता है उसमें France के द्वारा पंप जेट प्रोपल्सन सिस्टम से शुरू करके कई तरीके के नॉन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी शेयर करने का बात रखा गया है। इवन France के द्वारा तो अपने बराकुडा क्लास के न्यूक्लियर पावर सबमरीन के डिजाइन तक को भारत के सामने ऑफर के तहत रखा गया और उसके नॉन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी तक भारत को देने का बात कहा जा चुका है। और दोस्तों इससे पहले भारत को केवल मात्र न्यूक्लियर सबमरीन देके मदद रशिया की तरफ से किया गया था और दुनिया में ये पहला और सबसे बड़ा एग्जाम्पल था जिसमें कि कोई देश अपने किसी साथी देश को न्यूक्लियर पावर सबमरीन तक लीज में दे दिया हो। दोस्तों France और भारत के बीच के अगर रिलेशनशिप को देखा जाए तो ये भी लगभग उतना ही पुराना है जितना भारत और रशिया का रिलेशनशिप है। इंडिपेंडेंट के बाद से ही भारत और France के बीच में डिफेंस रिलेशनशिप को मजबूत कर लिया गया था और दोस्तों तब से लेकर अब तक France के द्वारा भारत को कई तरीके के महत्वपूर्ण हथियारों को दिया जा चुका है, जिनमें फाइटर एयरक्राफ्टों से शुरू करके हेलीकॉप्टर, इवन टैंकों से शुरू करके आर्मर्ड व्हीकल और आर्टिलरी तक शामिल है। मॉडर्न अगर इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े को देखा जाए तो यहाँ पे जो मिराज 2000 और जैगुआर जैसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल होता है वो भी फ्रेंच ओरिजिन है। दोस्तों भारत और France के बीच में अगर रिलेशनशिप को देखा जाए तो साल 1998 में भारत और France के बीच में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जैसे रिलेशनशिप को बनाया गया था। हालांकि अगर देखा जाए तो अब भारत और कई सारे अन्य देशों के बीच में ऐसे स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, लेकिन France वो गिने चुने दो तीन देशों में अंदर ही शामिल है जो कि सबसे पहले भारत के साथ स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप बनाया था। दूसरी तरफ दोस्तों 1974 में जब भारत के द्वारा पहली बार परमाणु विस्फोट किया गया था, तब पूरा दुनिया के द्वारा जब भारत को कॉर्नर करने का प्रयास किया गया था तब France ही भारत का साथ दिया था। हालांकि रशिया की तरफ से भी तब भारत का साथ दिया गया था, लेकिन वेस्टर्न खेमे में केवल मात्र France ही एक ऐसा देश था जो भारत के साथ में था और भारत के पक्ष में था। 1998 में भी जब भारत के द्वारा परमाणु विस्फोट किया गया था, मतलब पोखरण टेस्ट को किया गया था, तो उसके बाद सारे वेस्टर्न देशों के द्वारा भारत के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया था, लेकिन France एक ऐसा वेस्टर्न देश था जो भारत के ऊपर ना प्रतिबंध लगाया और ना ही परमाणु रिलेटेड टेक्नोलॉजी देने से मना किया। इवन भारत में कई सारे ऐसे परमाणु विद्युत केंद्र है जहां पे France के टेक्नोलॉजी और France के रिएक्टरों का इस्तेमाल होता है। दूसरी तरफ दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट मेंबरशिप है उसमें भी France भारत का साथ दे रहा है और France उन गिने चुने देशों में शामिल है जो भारत को इन सीट में परमानेंट मेंबर के रूप में देखना चाहता है। हालांकि इस लिस्ट में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबरों में से चार मेंबर शामिल है जो कि चाहता है कि भारत परमानेंट मेंबर बने और केवल मात्र चाइना ही एक ऐसा देश है जो नहीं चाहता है कि भारत परमानेंट मेंबर बने। पर France रशिया के बाद शायद दूसरा ऐसा देश हो जो सबसे पहले से प्रयास में है कि भारत को किस तरीके से परमानेंट मेंबर बनाया जा सके। और दोस्तों इन्हीं कारणों की वजह से अगर रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के बाद भारत रशिया से दूर होता है तो माना जा रहा है कि एकमात्र France एक ऐसा देश है जो रशिया के कमी को दूर कर सकेगा और रशिया के जगह को ले सकेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे करीब तरीन स्ट्रेटेजिक एलाई कौन सा देश हो सकता है, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज के वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।